आपको अपने सामने ये ताली का नज़र आ रही होगी उसमें हम देख लेते हैं कुछ जो आयात किया जाने वाला आयात व्यापार है हमको हमने पढ़ है कि व्यापार दो तरह से होता है एक निर्यात व्यापार होता है और दूसरा आयात व्यापार है तो आयात व्यापार की जो इन देशों की कुछ देशों के नाम दिये गए हैं और आयात की जाने वाली बस्तुएं दी गई हैं और उनकी दिशा मतलब किस छेत्र से वो उन चीजों का आयात कर रहे हैं तो पहले आप देख पा रहे होंगे संयुक्त राज अमेरिका है और संयुक्त राज अमेरिका ज बैयार वस्त्र, लुबदी और अलग-अलग टाइप की जो मशीने हैं वो आयात करता है और किन देशों से आयात करता है कनाड़ा है भारत, जापान, ब्राजील, अर्जेंटाइना, आस्ट्रेलिया, मलाया, दक्षिन अफ्रिका और पशिमी एरोपी देश हैं और कुछ मध्य पूर्व के देश हैं तो इसमें आप समझ पा रहे होंगे कि प्रमुख रूप से आयात की जाने वाली वस्त्वी और उस आयात की जो दिशा है वो किस छेत्र से हैं फिर हम देख लेते हैं जर्मनी का जर्मनी जो है वो प्रमुख रूप से पेट्रोलियम का, खाद्यान करता है तो वो है आपका जापान, फ्रांस है, इटली है, नीदरलेंड, यूएसे, संयुक्तराज, अमेरिका और कनाड़ा, अब हम बात करेंगे जापान की, तो जापान में आप देख रहे हैं इसके द्वारा प्रमुख रूप से लोहा, पेट्रोलियम, टीन है, शक्कर है रबर है, जूट के समान और अलग-अलग प्रकार के, जो सभी प्रकार के खनीज हैं, उनका आयात करता है जापान, वो है, संयुक्तराज अमेरिका से आयात करता है, भारत के द्वारा आयात किया जाता है, भारत देश से ये आयात करता है, चीन, ब्रिटेन और फ्रांस, ये यह सारे सामान जो है वो जापान आयात करता है अगर हम फ्रांस की बात करें तो फ्रांस जो है वो प्रमुक्रूप से चाय, कहवा, चमड़ा, कपास और पेट्रोलियम का जो है वो आयात करता है और कहां से आयात कर रहा है तो आप देख पा रहे होंगे ब्रिटेन से सायुक्त रबर, कपास, पेट्रोलियम, इस पात के जो समान हैं, वायू यान, सूतिवस्त, उनिवस्त, ये जो है वो आयात करता है कनाड़ा और किन देशों से आयात करता है तो संयुक्तराज अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन से, जापान से, आस्ट्रेलिया से, फ्रांस, चीन, जर्मनी और न्यूजीलेंड, ये कुछ उसके आयात की दिशा है, जिन छेत्रों से वो आयात करता है, ग्रेट ब्रिटेन के स्थिती हम देखें, तो खाद्यान, चाय, कहवा, तंबाकू, लोहा, आदी समान ये जो है, आयात करता है, और किस छेत्र से आयात करता है, तो अमेरिका, कनाडा, आस्ट्रेलिया, भारत, पाकिस्तान और पुर्वी यूरोप के देशों से ये इन समानों को आयात करता है, तो ये हो गई व्यापार की दिशा, अब हम नेक्स्ट देखते हैं, व्यापार संतुलन, या बैलेंस आफ ट्रेट, तो आप देख रहे हैं, बैलेंस आफ ट्रेट या व्यापार में संतुलन क्या हो रहे हैं, जितनी वस्तुएं आयात की जारी हैं, और जो वस्तुएं निरियात की जारी हैं, मतलब उस देश के द्वारा कुल आयात और कुल निरियात का जो अंतर है, जो डिफरेंस है, वही क कहलाता है व्यापार संथूलन अब यहां पर हम देख पा रहे हैं दो प्रकार के व्यापार संथूलन होते हैं एक होता है धनातमक और दूसरा होता रिनातमक व्यापार संतुलन क्या होता है पॉजिटिव और निगेटिव हमने भी बताया कि जो वस्तू और सेवाएं आयात की जारी हैं और जो निर्यात की जारी है उन दोनों का जो डिफरेंस है अंतर है वही आपका व्यापार संतुलन है तो जब आयात अधिक किया जाएगा और उसकी अपेक्षा निर्यात की मात्रा कम होगी आयात अधिक मात्रा में किया जाएगा और निर्यात कम मतलब हम खरीद जादा रहे हैं अधिक रूपे की चीज जो है वो खरीद रहे हैं और कम जो है वो बेच रहे हैं तो हम लॉस में चल रहे हैं ना ये तो एक घाटे का सौधा हुआ है ना तो ये जो है इसको हम क्या गहेंगे जब आयात की मात्रा अधिक होगी और निर्यात की मात्रा कम तब वो जो है रिनात्मक व्यापार संतुलन या निगेटिव बैलेंस आफ ट्रेट कहा जाएगा लेकिन जहां पर या इस्थिती जब इसके विपरीत होगी कि आयात जो है वो हम कम कर रहे हैं हमारी आत्म निर्भरता जो है देश की आत्म निर्भरता उस अलग-अलग टाइप की वस्तुओं की उत्पादन पर अधिक है हम प्रड़क्शन अधिक मात्रा में कर रहे हैं है ना तो हमको आयात करने की आवश्यक्ता कम पड़ेगी और निर्याद जो है वो हम अधिक मात्रा में करते हैं तो यह जो संतुलन है यह हमारा पॉजिटीव होगा मतलब फायदे का सौधा होगा क्योंकि हम अधिक जो है वो बेच रहे हैं और खरीद कम रहे हैं तो बेचने से क् हमारे आय में वृद्धी होगी पैसा हमारा हमारे पास पैसा आएगा लिकिन अगर हम किसी चीज को खरीदेंगे तो हम उसमें हमारा पैसा जो है वो बाहर की ओर जाएगा तो जब आयात की मात्रा कम होगी और निर्यात की जाने वाली मात्रा अधिक होगी तब हम इसे धनात धनात्मक व्यापार संतुलन या पॉजिटिव बैलेंस जो है वो कहेंगे मतलब धनात्मक व्यापार का संतुलन कहा जाएगा तो ये तो हो गए व्यापार के संतुलन की स्थिती और ये आपके एक्जाम के दृष्टिकोंड से परिक्षा के दृष्टिकोंड से भी ये आपक पूर्ण है क्योंकि अगर आप पिछला जो प्रश्न पत्र है वो उठा कर देखेंगे तो इससे संबंधित आप से प्रश्न भी पूछे गए हैं एप्लाइट टाइप के कोश्चन आते हैं व्यवहारिक प्रश्न आएंगे आपको इस कॉंसेप्ट को समझना है और उस कॉंसे अरब डॉलरोपय में दिये हुए हैं तो अगर आपसे पूछा जाए कि किसी पर्टीकुलर एक देश का पूछ सकता है आपसे कि व्यापार संतुलन के स्थितिक क्या है बताइए तो आपको क्या करना होगा जितनी आयात की गई मात्रा है उसमें से निर्यात की गई मात्रा क हम क्या कर देंगे कम कर देंगे या घटा देंगे तो जो बचेगा वो हमारा क्या होगा व्यापार संतुलन और साथ ही आपको ये भी बताना होगा कि वो व्यापार संतुलन अगर आप देखेंगे कि आयात की मात्रा अधिक है निर्यात की मात्रा कम है तो वो रिणात्मक व्य नजर आ रहा है कि निरियात की मात्रा जो है वो अधीक है और आयात की मात्रा कम है तो वो आपका धनात्मक व्यापार संतुलन जो होगा कि ईजो विश्वा अश्चैना पुर्ण पहलू या अंग हैन कि अब हम बात करते हैं कुछ अब हम यहाँ पर आपके सामने एक टेबल दिया गया है और इस टेबल के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि जो विश्व व्यापार का स्वरूप है वो किस प्रकार बदल रहा है इसमें हम प्रमुख कुछ और योगिक देश की बात कर लेते हैं जिसमें हम देख रहे हैं सबसे पहले संयुक्तराज अमेरिका आपको दिख रहा होगा यहां पर आपको तीन वर्ष के जो आकड़े हैं वो नजर आ रहे हैं संख्याएं दी गई हैं वो आपको सामने नजर आ रहा होगा कि अरब डालर में हैं तो संयुक्तराज अमेरिका का 1980 में निरियाद 225.6 रुपए अरब डालर का था और इसने जो आयात किया था उसका मुल्य था 257.6 रुपए अरब डालर फिर 1990 में देखे आप इसके द्वारा जो निरियाद किया जाने वाला मुल्य था वो 393.6 रुपए अरब डालर और जो आयात किया गया वो 517.6 रुपए अरब डालर का था फिर हम क्रमशह वर्ष 2000 की बात करें तो हम देख रहे हैं कि निरियाद मुल्य था 782.6 रुपए अरब डालर और आयात मुल्य जो था वो 1258.6 रुपए अरब डालर का तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि 1980 से लेकर 2000 तक हम देखें तो क्रमशह आपके निरियाद मुल्य के साथ साथ जो आयात किया जाने वाला मुल्य है उसमें भी क्रमशह वृद्धी हो रही है और तीनों ही इसमें हम वर्षों में देखेंगे तो हम देख रहे हैं कि जो नि निरियाद मुल्य है वो आयात मुल्य से कम है मतलब आयात जो है वो अधिक मुल्य का किया जा रहा है और उसकी अपेक्षा जो वो निरियात कर रहा है उसका मुल्य कम है अब हम यहीं पर कनाड़ा आपके सामने नजर आ रहा होगा टेबल में कनाड़ा देश का दिया गया है 1980 में हम देख रहे हैं 67.6 रूपए अरब डालर का निर्यात किया है इसने और इसकी अपेक्षा जो आयात मुल्य है वो कम है 62.5 रूपए अरब डालर मतलब 1980 में कनाड़ा ने निर्यात जो है वो अधिक मुल्य का किया है और उसकी अपेक्षा जो उसका आयात मुल्य है वो कम है हम 1990 में भी यदि देखेंगे तो यही हाल है उसने निर्याद जो किया वो अधिक मुल्य का किया है लगभग 127.6 रुपए अरब डालर का और उसकी अपेक्षा उसने आयात मुल्य उसका कम दिख रहा है हमको वो है आपका 123.2 रुपए अरब डालर अब 2000 में हम देखेंगे तो थोड़ा सा पोजिशन है वो चेंज हो जा रहा है हाँ यही पर भी यहाँ पर बहुत अधिक जो निर्याद मुल्य है वो बढ़ गया है आपका जो 1980 और 1990 की अपेक्षा अब यह निर्याद कर रहा है 277.2 रुपए अरब डालर मुल्य का और फिर से आयात मुल्य इसका हमको कम नजर आ रहा है जो आपका 249.1 रुपए अरब डालर का किया गया है आउस्ट्रेलिया की यदि हम स्थिती देखें तो यहाँ पर भी आपको इस टेबल या तालिका के माध्यम से हम देख रहे हैं कि इसका जो निर्याद मुल्य है वो आयात मुल्य की अपेक्षा कम है तीनो ही वर्षों में अनिसो अशी, निसो नभय और 2000 में ये आयात अधिक मुल्य का कर रहा है और उसकी अपेक्षा निर्याद कम है इसका हम जापान की भी यही स्थिती देख रहे हैं इसकी स्थिती जो है हमको और 1990 में यदि हम देखेंगे 1990 में जापान का निर्यात मुल्य अधिक है 287.6 रुपए अरब डॉलर और आयात मुल्य उसका कम है 235.4 रुपए अरब डॉलर का और 2000 में भी इसकी स्थिती सुधर चुकी है यह निर्यात अधिक मुल्य का कर रहा है और उसकी अपेक्षा इसका आयात मुल्य जो है वो कम है अब हम आपके सामने और भी देश नजर आ रहे हैं तालिका में लेकिन सबका आप अवलोकन करेंगे हम कुछ विकास शील देशों की बात कर लेते हैं हम अफ्रिका को देखेंगे तो अफ्रिका का हम देख रहे हैं कि इसका भी निर्यात मुल्य अधिक है 93.3 रुपए अरब डॉलर और आयात मुल्य जो है वो इसका 83.3 रुपए अरब डॉलर का है और क्रमशा 1990 में भी इसकी स्थिती यही है कि इसका जो निर्यात मुल्य है वो अधिक है आयात मुल्य की अपेक्षा और 2000 में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर इसके आकड़े उपलब्द नहीं हो पाए हैं आयात मुल्य के लेकिन निर्यात मुल्य इसका है 119.7 रुपए अरब डॉलर का अब हम एशिया की बात कर लें तो एशिया में हम देख रहे हैं पूरे एशिया का 163.7 रुपए अरब डॉलर का निर्यात मुल्य है और आयात मुल्य जो है वो इसका 180.1 रुपए अरब डॉलर का है आयात अधिक किया जा रहा है और यही स्थिती नजर आ रही है आपके 1990 में भी इसका जो निर्यात मुल्य है वो आयात मुल्य की अपेक्षा कम है यदि हम चीन को देख लें तो चीन में हम देख रहे हैं कि यहां भी 1980 में निर्यात मुल्य कम था उसकी अपेक्षा आयात मुल मिल रहा है हमको 1990 में हम थोड़ी स्थिती जो है सुधरी हुई दीख रही है यहां पर इसका निर्यात मुल्य 61.3 रुपए अरब डॉलर अधिक रुपए का है और आयात मुल्य जो है वुस्किय पेक्षा कम है जो कि आपका 53.3 रुपए अरब डॉलर है और क्रमशा 2000 में भी हमको यही स्थिती मिल रही है इसने निर्यात मुल्य जो है निर्यात अधिक किया है निर्यात मुल्य इसका 249.2 अरब डॉलर का है और आयात मुल्य जो है वो इसका 225.1 रुपए अरब डॉलर का है हम भारत की अपनी स्थिती देखेंगे तो हम देख रहे हैं कि इसका जो निर्यात मुल्य है वो आयात मुल्य की अपेक्षा बहुत कम है 1980 में इसने 8.6 रुपए अरब डॉलर का निर्यात किया है और आयात जो किया है वो 14.9 रुपए अरब डॉलर का क्रमशह हम तीनों ही वर्षों में देख रहे हैं कि भारत का जो निर्यात मुल्य है वो आयात मुल्य की अपेक्षा कम है लेकिन इसमें जो अंतर है वो 1980 से क्रमशह कम होता हुआ वर्ष 2000 में इनके बीच का अंतर हमको कम देखने को मिल रहा है वर्ष 2000 में इसने 47.3 रुपए अरब डॉलर का निर्याद किया है और 49.8 रुपए अरब डॉलर का आयाद किया अब हम यूरोप की बात करें तो हम देख रहे हैं कि इसका जो निर्याद मुल्य है वो भी आयाद मुल्य के पेक्षा बहुत कम है 1980 में इसने 59.2 अरब डॉलर का निर्याद किया है लेकिन जो आयात मुल्य है इसका वो 93.4 अरब डॉलर है अब 1990 में हम देख रहे हैं 71.4 रुपए अरब डॉलर आयात मुल्य है और 86.7 जो है वो इसका आयात मुल्य है और 2000 वर्ष 2000 का जुन आयात मुल्य है वो हमारे पास उपलब्ध नहीं हो पाया है निर्यात मुल्य हम इसका देख रहे हैं 259.1 रुपए रब डॉलर मतलब हम 1990 से वर्ष 2000 की बात करें तो इसका निर्यात मुल्य जो है वो बहुत अधिक बढ़ गया है तो यह हो गई कुछ बात आपके कुछ विकाश शिल देश और कुछ विक्सित देशों की जहाँ पर हमने देखा कि निर्यात और आयात मुल्य की स्थिती क्या है और इस तालिका के माध्यम से ही आप अपने परिक्षा के दृष्टी कोंड से कुछ प्रश्न तयार कर सकते हैं अंतर निकाल के आपको बताना है कि इनका जो व्यापार है वो किस प्रकार का है रिडात्मक अंतरास्टे व्यापार हो रहा है या फिर धनात्मक है क्या है व्यापार का जो स्वरूप है वो किस प्रकार का है